अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, आज हम पढ़ेंगे रेडिएशन डिटेक्टर्स, जिसमें दूसरे नंबर पे है गीगर मुलर काउंटर। ये दो साइंटिस्ट थे, गीगर और मुलर, उन दोनों ने डिज़ाइन किया था। और इसका प्रिंसिपल ऑफ यूज़ क्या है? Radiation particles gas filled GM tube में एंटर होते हैं और गैस को आयोनाइज करते हैं, इलेक्ट्रॉन्स की एक करंट पल्स हासिल करते हैं। वो करंट पल्स एंटरिंग पार्टिकल की तादाद के प्रोपोर्शनल होती है। इसकी कंस्ट्रक्शन कुछ इस तरह से है। एक मेटालिक ट्यूब है सिलेंड्रिकल, जिसका साइज कम अज़ कम टू सेंटीमीटर भी हो सकता है और वन हंड्रेड सेंटीमीटर भी हो सकता है, और इसका डायमीटर वन सेंटीमीटर से लेके थ्री सेंटीमीटर तक हो सकता है। तो इसका साइज डिफरेंट हो सकता है। ये सिलेंड्रिकल ट्यूब मेटल की बनी, इसको कैथोड के तौर पे यूज़ किया जाता है और इसके एक एंड को माइका से बंद किया जाता है और दूसरे एंड को सील किया जाता है इंसुलेटिंग मटेरियल से, नॉन कंडक्टिंग मटेरियल से। और इसी एंड से दो इलेक्ट्रोड पिन की सूरत में एंटर करा के एक को कैथोड के साथ, मेटल सिलेंडर के साथ, और दूसरे को एक सेंट्रल वायर है उम्दा किस्म की, बारीक और स्टिफ, जैसे टंगस्टन की वायर होती है, उसके साथ कनेक्ट किया जाता है। इसको पॉजिटिव टर्मिनल के साथ जोड़ा जाता है और कैथोड को, मेटल सिलेंडर को, ट्यूब को नेगेटिव टर्मिनल के साथ जोड़ा जाता है और एक 400 के लगभग वोल्टेज डीसी अप्लाई की जाती है। इस ट्यूब के अंदर नियॉन या आर्गन गैस भर दी जाती है और उसका इंटरनल प्रेशर जो होता है एटमॉस्फेयर से दस गुना कम होता है, यानी point one of atmospheric pressure. Working कुछ इस तरह से है कि जो पार्टिकल एंटर होते हैं वो गैस जैसे नियॉन है तो इसको आयोनाइज करते हैं। आयोनाइजेशन से इलेक्ट्रॉन अलग होते हैं और पॉजिटिव आयन बनते हैं। ये इलेक्ट्रॉन सेंट्रल वायर की तरफ खींचे जाते हैं, एक जुमगट्ठे की सूरत में कैस्केड बनता है। तो इस तो इलेक्ट्रॉन जैसे ही सेंट्रल वायर पे पहुंचेंगे, आउटर सर्किट में एक पल्स मिलेगी, करंट पल्स मिलेगी, जिसको स्केलर और रिकॉर्डर एम्पलीफायर के साथ एम्पलीफाई करके रिकॉर्ड करते हैं। मगर इस दौरान हम देखते हैं कि जो पॉजिटिव आयंस हैं, गैस के मॉलिक्यूल्स जो आयोनाइज हो गई और उसके पॉजिटिव आयंस बने, वो चूँकि इलेक्ट्रॉनों के मुकाबले में बहुत भारी हैं तो वो बहुत देर से कैथोड तक पहुंचेंगे। अब इलेक्ट्रॉन सेंट्रल वायर तक पहुंचने में कितना टाइम लेंगे? तकरीबन वन माइक्रो सेकेंड लगाएंगे, जबकि आयंस, पॉजिटिव आयंस कैथोड तक पहुंचने के लिए टाइम लेंगे तकरीबन 200 माइक्रो सेकेंड्स, यानी इलेक्ट्रॉन के मुकाबले में 200 गुना ज़्यादा टाइम लेंगे। तो अब इस दौरान अगर यहाँ से और पार्टिकल रेडिएशन के एंटर होते हैं तो ये काउंटर, GM Counter उन पार्टिकल्स को काउंट नहीं करता। क्यों? क्योंकि इस काउंटर की सेंसिटिविटी कम हो जाती है। वो कैसे कि जैसे ही यहाँ पे आयोनाइजेशन हुई तो ये पॉजिटिव आयन बना और ये नेगेटिव इलेक्ट्रॉन, तो इनके बीच में पॉजिटिव आयंस का एक आ, स्पेस चार्ज बन गया, बहुत सारे आयंस इकट्ठे हो गए जैसे। तो इन्होंने एक इलेक्ट्रिक फील्ड प्रोड्यूस किया जो इनके इलेक्ट्रॉनों की तरफ इस तरह से है। तो जो इंटरनल इलेक्ट्रिक फील्ड था एनोड से कैथोड तक, कैपिटल ई मैं लिखता हूँ इसको, ये और ये आयन से बनने वाला इलेक्ट्रिक फील्ड अपोजिट है। तो ये आयन से बनने वाला इलेक्ट्रिक फील्ड इस फील्ड को रिड्यूस करता है, जिससे इस काउंटर की सेंसिटिविटी कम हो जाती है। अब ये सेंसिटिविटी कम होने से काउंटिंग रेट इसकी कम हो जाएगी, यानी ये काउंट नहीं करेगा एंटरिंग पार्टिकल को। अब ये आयंस कैथोड पे जब पहुंचते हैं तो अभी ये कैथोड से तकरीबन एक नैनोमीटर के फासले पे होते हैं, तो ये कैथोड से इलेक्ट्रॉनों को खींच लेते हैं। खींच के ये खुद न्यूट्रलाइज हो जाते हैं और एक्साइटेड हो जाते हैं, और डी एक्साइट होंगे तो जो फोटोन एमिट करेंगे वो वायलेट रेडिएशन भी होगी, यानी वो फोटोन हाई एनर्जी होगा। वो फोटोन वापस अगर कैथोड पे पड़ते हैं तो कैथोड पे पड़ के फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट प्रोड्यूस करते हैं और इलेक्ट्रॉन एमिट होते हैं कैथोड से। ये इलेक्ट्रॉन भी एनोड की तरफ भागते हैं।
तो एनोड पे पहुंच के आउटर सर्किट में इनके लिए भी करंट पल्स मिलती है, हालांकि ये एंटरिंग पार्टिकल जो रेडिएशन एंटर हुई उनकी वजह से नहीं हुई, तो ये भी करंट पल्स शामिल हो जाती है आउटर सर्किट में, जो कि गलत है। तो ये इलेक्ट्रॉन भी पल्सेस की सूरत में एनोड पे पहुंचते हैं, चूँकि ये पल्सेस ओवरलैपिंग होते हैं तो आउटर सर्किट में ऐसे हमें पता चलता है कि ये एक कंटिन्यूअस करंट है, जो पहले वाली करंट पल्स जो आयोनाइजेशन से हुई उसके साथ ये भी शामिल हो जाती है। तो अब हमें चाहिए कि इन इलेक्ट्रॉनों को भी यहाँ से क्लीन किया जाए और, और GM Counter को दोबारा सेंस, सेंसिटिव बनाने के लिए दूसरी पल्स को काउंट करने के लिए हमें ये सारा एरिया जिसमें डिस्चार्ज हुआ हुआ इलेक्ट्रॉन मौजूद है इनको क्लीन करना है। ये पॉजिटिव आयंस कैथोड तक पहुंचने में काफ़ी टाइम लगाते हैं। इस दौरान जो भी पार्टिकल एंटर होता है रेडिएशन का ट्यूब में वो काउंट नहीं होता। तो ये टाइम जिसमें ये काउंटर एंटरिंग पार्टिकल को काउंट नहीं करता, ये इसका डेड टाइम कहलाता है। तो डेड टाइम तकरीबन ten raise power minus four seconds तक होता है। तो इतनी देर तक ये काउंटर पार्टिकल्स जो एंटर हो रहे हैं उनको काउंट नहीं कर रहा होता। इसका ये ड्रॉबैक है। तो हमें इसकी सेंसिटिविटी को बहाल करना है ताकि ये दोबारा पल्स को काउंट कर सके। तो इसके लिए हम क्वेंचिंग करते हैं। क्वेंचिंग का मतलब होता है ठंडा करने। ठंडा इसको दो तरीकों से किया जा सकता है। क्वेंचिंग एक सेल्फ क्वेंचिंग है जो हम गैस से करते हैं, इंटरनल क्वेंचिंग भी कहते हैं, और एक एक्सटर्नल क्वेंचिंग है जिसको इलेक्ट्रॉनिक क्वेंचिंग भी कहते हैं। सेल्फ क्वेंचिंग या गैस क्वेंचिंग, इंटरनल क्वेंचिंग क्या है कि हम जिस जो प्रिंसिपल गैस है नियॉन, इसमें एक हेल्पिंग गैस, क्वेंचिंग गैस जैसे ब्रोमीन है, अल्कोहल भी हम अगर यहाँ नियॉन की जगह आर्गन गैस होती तो ब्रोमीन की जगह हम अल्कोहल डाल लेते हैं। तो यहाँ चूँकि प्रिंसिपल गैस नियॉन है, इसके साथ ब्रोमीन हम शामिल करते हैं 15% और नियॉन प्रिंसिपल गैस जिसकी आयोनाइजेशन करनी मकसूद है वो 85%। तो अब मिक्सचर ऑफ टू गैसेस है। ब्रोमीन को ऐड करने की वजह यह है कि ब्रोमीन का आयोनाइजेशन पोटेंशियल कम है नियॉन के मुकाबले में, तो नी ब्रोमीन अप्लाइड पोटेंशियल से ही आयोनाइज हो जाती है और इसके पॉजिटिव आयन कैथोड पे पहुंच जाते हैं नियॉन से, से पहले। नियॉन के पॉजिटिव आयन से पहले ब्रोमीन के पॉजिटिव आयन कैथोड पे पहुंच जाते हैं और वो ब्रोमीन का मॉलिक्यूल कैथोड मेटल सिलेंडर से इलेक्ट्रॉनों को खींच के न्यूट्रलाइज होता है मगर एक्साइटेड होता है। इसके पास जो एनर्जी होती है मॉलिक्यूल की, ये वापस, आ, फोटॉन की सूरत में भी एमिट कर सकता है, मगर उस फोटॉन की एनर्जी कम होती है। मगर ज़्यादातर ये ब्रोमीन गैस का मॉलिक्यूल एक्स-, एक्साइटेशन से डी एक्साइटेशन में आता है, तो दरअसल ये म-, एटम्स में तकसीम हो जाता है, डिसोसिएशन ऑफ मॉलिक्यूल हो जाती है, तो वो एनर्जी उधर डेसिपेट हो जाती है, यानी मॉलिक्यूल को तोड़ने में खर्च हो जाती है और फोटॉन का एमिशन बहुत कम होता है, इसलिए फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट नहीं होता। अब ये ब्रोमीन वापस ये मॉलिक्यूल में तब्दील होते हैं और मॉलिक्यूल इस अप्लाइड पोटेंशियल से फिर आयोनाइज होता है, तो इसके इलेक्ट्रॉन, ब्रोमीन से निकलने वाले इलेक्ट्रॉन कैथोड के करीब ही होते हैं, उन्होंने वहां से चल के एनोड तक पहुंचना है। इस दौरान एंटरिंग पार्टिकल ने नियॉन की आयोनाइजेशन कर दी, तो नियॉन का आयन जब कैथोड की तरफ चलता है तो आगे इसको ब्रोमीन से निकले हुए इलेक्ट्रॉन मिल जाते हैं और ये नियॉन न्यूट्रलाइज हो जाता है। अब ये नियॉन का मॉलिक्यूल या एटम कैथोड तक नहीं पहुंचता क्योंकि ये न्यूट्रलाइज हो जाता है। तो ब्रोमीन वाहिद आयन है फिर इस केस में जो कैथोड तक पहुंचता है। नियॉन कैथोड से इलेक्ट्रॉन नहीं निकालता, उसको ब्रोमीन के इलेक्ट्रॉन मिल जाते हैं। तो इस तरह से वो जो फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट से पैदा होने वाले जो इलेक्ट्रॉन हैं और वो फालतू की पल्स दे रहे हैं, वो इलेक्ट्रॉन निकलना बंद हो जाएंगे, हम उनसे बच जाएंगे, मज़ीद डिस्चार्ज नहीं होगा, इलेक्ट्रॉनों का अखराज नहीं होगा। तो ये है सेल्फ क्वेंचिंग। दूसरा है आपके पास एक्सटर्नल क्वेंचिंग या इलेक्ट्रॉनिक क्वेंचिंग। उसका तरीका ये है कि आपके पास गैस जो आपने ब्रोमीन ऐड की है उसको ऐड करने की ज़रूरत नहीं है, नियॉन गैस है तो नियॉन की जैसे ही आयोनाइजेशन हुई, करंट पल्स हासिल हुई इलेक्ट्रॉनों की आउटर सर्किट में, अभी आयंस पहुंच रहे हैं नियॉन के कैथोड की तरफ। इस दौरान फर्स्ट पल्स जो हासिल हुई उसके फ़ौरन बाद टर्मिनल्स बैटरी के उल्टा दिए जाते हैं, रिवर्स। ये पॉजिटिव टर्मिनल जो एनोड का है, सेंट्रल वायर का, इसको नेगेटिव टर्मिनल बना दिया जाता है रिवर्स करके, और इसको पॉजिटिव। तो एकदम से जो आयंस उधर जा रहे हैं वो वापस खींचे जाएंगे, और जो फालतू के इलेक्ट्रॉन्स पैदा हुए हैं, फोटो इलेक्ट्रॉन हों या इनके अलावा भी इलेक्ट्रॉन्स पैदा होते हैं, जैसे आयोनाइजिंग के प्रोसेस में जो इलेक्ट्रॉन पैदा हुए वो एनोड की तरफ जाते हैं तो रास्ते में उनको नियॉन गैस के मॉलिक्यूल मिलते हैं, एटम मिलते हैं, तो वो इलेक्ट्रॉन उनके साथ टकरा के उनसे भी इलेक्ट्रॉनों का अखराज करा सकते हैं, नॉकआउट करते हैं इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन के साथ टकरा के, तो वो इलेक्ट्रॉन भी इनके साथ शामिल होते हैं। तो इस तरह से एक एनोड के इर्द गिर्द भी इलेक्ट्रॉनों का एक जमगट्ठा सा बन जाता है। तो अब हम इन इलेक्ट्रॉनों को स्वीप करते हैं तो ये नेगेटिव टर्मिनल दे के एनोड को इलेक्ट्रॉन को वापस भेज दिया जाता है, और इस टर्मिनल को पॉजिटिव पोटेंशियल दे के यहाँ से आयंस को रिपेल किया जाता है। तो इस तरह से ये पूरी ट्यूब के अंदर डिस्चार्ज, इलेक्ट्रॉनों का अखराज क्लीन हो जाता है और इन इस ट्यूब की, इस काउंटर की सेंसिटिविटी बहाल हो जाती है, यानी दूसरी पल्स को काउंट करने के काबिल हो जाता है या ready to count the next pulse. तो मेन यूजेस GM Counter की है रेडिएशन पार्टिकल्स की रेंज मालूम कर सकते हैं कि वो किसी मटेरियल में, गैस में कहाँ तक पेनिट्रेट कर सकते हैं। फिर उनकी आयोनाइजिंग एबिलिटी कितनी है, वो कितने मॉलिक्यूल्स या एटम्स को आयोनाइज कर सकते हैं, ये इसके यूजेस हैं। अब यहाँ पे जो GM Counter है इसके कुछ ड्रॉबैक्स भी हैं। जो मेन इसके टू ड्रॉबैक्स हैं वो ये है कि इसका एक तो डेड टाइम है जिसमें ये काउंटिंग को मुअत्तल कर देता है, काउंटिंग नहीं करता। दूसरा इसका एक तो इसका ये डेड टाइम है और दूसरा इसका
ये स्लो काउंटर है।
इस वीडियो में हम सॉलिड स्टेट डिटेक्टर को पढ़ेंगे। अगर कोई क्वेश्चन हो तो आप वीडियो के कमेंट में आप पूछ सकते हैं। ओके, अल्लाह हाफिज़।